Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, आज का वीडियो जो है वो इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्योंकि कई बच्चे जो हैं ये कमेंट कर रहे हैं कि उनको आपत्ति दर्ज करानी है, लेकिन वो कैसे कराएँ। तो ये पूरा process जो है वो मैं आपको बताने वाली हूँ। और आपको पता होगा कि आज लास्ट डेट है, रात्रि 12 बजे तक आप आपत्ति दर्ज करा सकते हो। देखिए, बिल्कुल भी इस चीज़ में आप लोग इसे इग्नोर ना करें, ये आपकी लाइफ का सवाल है। यदि आपको एक या दो क्वेश्चन में डाउट लगता है और आपके पास प्रूफ है तो आप ज़रूर कराएँ आपत्ति, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ सबसे पहले आपको क्या करना है। तो देखिए, सबसे पहले आपने क्या किया, साइट पर गए आप, ठीक है। तो ये साइट है, आपने जैसे ही इस पर क्लिक किया वैसे ही ये पेज खुलकर आ गया, ठीक है। दोबारा से बता रही हूँ जिन बच्चों को नहीं पता, तो सब यहाँ पर आप गए, वैसे ही ये पेज खुलकर आ जाएगा। तो आपने आंसर की जो है वो यहाँ से देखी होगी, आंसर की लेवल वन है ना, आंसर की लेवल टू। लेकिन यहाँ नहीं जाना है आपत्ति के लिए, आपत्ति के लिए आपको जाना है जहाँ ये लिखा है एप्लीकेशन फॉर्म। तो फर्स्ट में ही लिखा हुआ है ऑब्जेक्शन फॉर REET 2021 answer key only for level one, और सेकंड में देखिए ये लेवल टू के लिए। तो जिसमें भी आपको आपत्ति दर्ज करानी है तो वहाँ आप क्लिक करेंगे, ठीक है। मान लीजिए आपको लेवल वन में कुछ क्वेश्चन है जिनमें आपको आपत्ति दर्ज करानी है और आपके पास प्रूफ है, तो आप यहाँ जाएंगे तो ये पेज आपके पास खुल के आ जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको नहीं जाना है, आपको कहाँ जाना है, यहाँ जाना है जहाँ पर लिखा है ऑब्जेक्शन ऑफ आंसर की, ठीक है। यहाँ आप रोल नंबर भरिएगा, मदर नेम भरिएगा और डेट ऑफ बर्थ भरना है। उसके बाद जैसे ही प्रोसीड आप कर देंगे तो आपके पास ये पेज खुलकर आ जाएगा। तो ये पेज खुलकर आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी आपने फिल किया था, डेट ऑफ बर्थ, कौन सा लेवल एग्जाम का है ना, मदर नेम, रोल नंबर, ये सब कुछ आ गया। और उसके नीचे लिखा हुआ है ऑनलाइन आपत्ति हेतु प्रति प्रश्न रुपीज थ्री हंड्रेड फीस निर्धारित की गई है। फीस जमा करवाने के बाद ही आपत्ति अपलोड कर पाएंगे। अभ्यर्थी एक बार ही आपत्ति अपलोड कर सकता है, अतः एक बार में ही वांछित प्रश्नों का चयन कीजिए। तो यहाँ जो सिलेक्ट लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको जितने प्रश्नों में डाउट है तो उनकी संख्या आपको डालनी है। यदि आपको दो प्रश्नों में डाउट है तो दो लिखिएगा, तीन है तो तीन लिखिएगा। ऐसा नहीं करना है कि एक बार आपने सारी प्रोसीजर केवल एक प्रश्न के लिए की और आप फिर दोबारा से दूसरे प्रश्न के लिए करें।
एक बार में ही आपको जितने भी क्वेश्चन में डाउट है उतना क्वेश्चन की संख्या आपको यहाँ करनी है सिलेक्ट में। और आपको पता है हर प्रश्न के लिए आपके कितने जाएंगे, थ्री हंड्रेड रुपीज़ जाएंगे। जैसे आपने पांच क्वेश्चन में आपको डाउट है तो आपके पंद्रह सौ रुपये कट जाएंगे, ठीक है। और नीचे देखिए है प्रोसीड, उसके बाद करना है आपको प्रोसीड। जैसे ही प्रोसीड करेंगे तो पहले से ही सिलेक्ट करके रखना है आपको कि कौन से क्वेश्चन में आपको डाउट है। आपको प्रूफ जो है उनको भी फोटो जो है वो खींच लेनी है, इनको सबको आपको साथ में ही खींच के आपको डालना है। और याद रखना है आपके पास ऑथेंटिक प्रूफ के लिए RBSE की बुक होनी चाहिए, ठीक है। और उसके बाद जैसे ही आप कर लेंगे ऑब्जेक्शन ऑन की फीस, ये आपकी आ जाएगी। यहाँ आपको डेट ऑफ कैंडिडेट और चालान नंबर, ठीक है, ये सब कुछ यहाँ पर भर जाएगा और आपने जितने भी पेमेंट किया है ये आपको दिखाई दे जाएगा। तो इसकी आप प्रिंट भी निकाल सकते हैं। सबसे ऊपर देखिए लेफ्ट हैंड पे ऊपर प्रिंट है, तो आप कहीं पर भी चाहे ई मित्र के पास जाकर आप ये प्रिंट निकलवा सकते हैं। यदि आप कैश पेमेंट नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर देखिए प्रिंट के साइड में ही मेक पेमेंट लिखा हुआ है, तो ऑनलाइन पेमेंट भी आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको ये सब काम करना है ताकि आपको फ़ायदा मिल सके। हो सकता है अभी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, चार पांच क्वेश्चन लगभग हैं जिन पर बोनस मिल सकता है या फिर वो डिलीट भी हो सकते हैं क्वेश्चन। तो इन सभी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। एक एक क्वेश्चन के लिए बहुत सारे बच्चे जो हैं वो आपत्ति करा भी रहे हैं, तो आपको भी पीछे नहीं हटना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.